सवाल उठ रहे हैं। विपक्ष ने सरकार के फैसले को गलत बताया है, लेकिन सरकार इस फैसले को सही बता रही है।
उत्तराखंड लगातार कर्ज के बोझ तले दबता जा रहा है, लेकिन सरकार अफसरों और मंत्रियों की शानो शौकत में कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती। दरअसल उत्तराखंड के मंत्री अब और महंगी गाड़ियों में घूम सकेंगे। उत्तराखंड कैबिनेट के ताज़ा फैसले के मुताबिक मंत्रियों को पच्चीस लाख रुपए तक की महंगी गाड़ी दी जाएगी और अगर इलेक्ट्रिक गाड़ी खरीदते हैं तो पैंतीस लाख रुपए तक की कीमत की कार दी जाएगी। धामी सरकार के इसी फैसले से विपक्ष आग बबूला है।
आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, कर्ज लेकर मौज करना ठीक नहीं है।
विपक्ष मंत्रियों को महंगी गाड़ियां देने पर लाल है तो सरकार के मंत्री कह रहे हैं सरकार अपने बजट के मुताबिक ही खर्च करती है।
कहीं ना कहीं दक्षता और क्षमताओं के आधार पर भी और परिस्थिति के अनुसार भी निर्णय लिए जाते हैं, वही एक आधार इसका बना है।
इस फैसले पर जारी सियासी खींचतान के बीच अगर आंकड़ों पर गौर किया जाए तो बाईस साल में उत्तराखंड पर अस्सी हजार करोड़ का कर्ज हो गया है। राज्य के पास ज्यादा संसाधन नहीं है। ऐसे में अब सवाल उठता है कि मंत्रियों को महंगी गाड़ियां देकर कर्ज में डूबे प्रदेश की जनता को क्या संदेश जाएगा और उत्तराखंड कैसे घाटे से उबरेगा।
दो हज़ार चौबीस में होने वाले लोकसभा चुनाव के मद्देनजर बीजेपी उत्तर प्रदेश में मुस्लिम समुदाय को भी।